सच्छे गाल वर्ड न्यूज बेख रहे सारे दर्श का दस्वागत हैं मैं हां कमल जीत को और विलिटिन दी शिरुआत कर देया हैं हैड्लाइन से नाथ उत्रखंडी सिल्के आरा सुरंग दे विचो एक ताली मजदूर सुरख्यत कड़े गए बाहर स्तारा दिना बाद बाहर आये सुरंग अंदर फसे मजदूर आस्ट्रेलिया दे प्रदान मंत्री एंथनी अल्बानिस ने संसत देविच मंगी माफी गरब अवस्था दुरान खराब दवाई दिते जान दे मामले विच पीड ताली अल्बानिस ने की ताप पश्चा ताप इसराइल हमास युद नु लेके विशव सेहत संगठन दी चतावनी गाजा विच बंबारी तो वाद लोकां दी जान नू गंवीर बिमारियां तो खत्रा होन खबरा विस्तार दे नाल उत्रखंडी सिल क्यारा सुरंग दे विच पिछले 17 दिन तो फसे एक ताली मजदूरा नू आखिरकार सुरख्यत बाहर कड लेया गया है इस मोहिम दी ग्लोबल मीडिया ने भी शलागा कीती है नाल ही इस लाइव टेली कास्ट पूरी दुनिया दे विच विच विखाया गया उनने अपने रिपोर्ट दे विच लिखिया की सुरंग दे बाहर पहली व्यक्ती दे बाहर और तो बाद खबर देनाल जशन दा महौल बन गया CNN ने कहा के मज़ूरा नो बचौन दे यतना नो कई चटकियां दा सामना करना पया जोदो मलबे दे विचो खोदन लेई वरती गई पारी मशीन टुट गई कतर स्थित न्यूस चैनल अल जजीरा ने दस्या की करमचारियां नो करीब ती किलोमेटर दूर हस्पताल जान लेई एंबुलेंसां सुरंग दे नेडे ताइनात कीतियां गई असान उनना केहा के मजदूरा नो पाइपां दे बने रस्ते राही बाहर कड़ेया गया जिसनों बचा टीमा ने मलबे विच पा देता सी केंद्री सड़क तेयावचाई मंतरी नितिन गड़करी ने खुद एस बारे सारी जानकारी सांजी कीती है मुझे बहुत खुशी है कि सिलकी आरा टनेल के हाथसे के कारण जो 41 मजदूर फसे हुए थे वो बाहर निकले है और उनके जान बची है सभी एजेंसियों ने विशेशुप से पीमो के मार्गदर्शन में बारत सरकार की सब एजेंसिस उत्तराखंड सरकार और वहां की स्थानिक जनता और सब लोगों ने रात दिन मेहनत की परिश्रम किये अलालक परयाओ पर काम किया और उसके बाद ये सफलता मिली है ये बहुत गहरा संकट था पहली बार इस प्रकार का अन्बो आया इन लोगों की जान बची उन लोगों को मैं बहुत बहुत शुबकामन शुबचाय देता हूँ और इसमें जान बचाने में जिन जिन भारत सरकर के एजेंसियों ने और राजस सरकर के एजेंसियों ने और सभी हमारे इंजिनियर्स ते रात दिन अपनी जोखिम लेकर जो काम किया है उन सब को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं उनके आभार वेक्ता करता हूं ये घटनाने भी हमको सिखाने के लिए बहुत कुछ मिला है अब हम लोग इसके बारे में टरनेल का सेफटी ऑडिट भी करने वाले हैं और टेकनोलोजी के साथ कैसे हम लोग ज्यादा सदा अच्छे टेकनोलोजी का उपयोग कर सके ये भी कोश स्वास के साथ फिर से एक बार जेंजेल लोगों ने सहयोग किया उनको बहुत बहुत धन्यवाद और विशेश रूप से जो मजदूर है उनके परिवारों को भी मेरी बहुत बहुत शुब कामना है क्योंकि वो विचारे वापस आये हैं हमारे लिए सब के लिए बहुत देविच थैलीडो माइड पीड़ता तो माफी मंगी आते कहा कि मौर्निंग सिकनेस द्वाईयां पर बावित मामा आते बच्चेयां दोवादी मदद करन देविच असफल रहियां मौर्निंग सिकनेस दा मतलब है कि गर बवस्था दुरान दिन देविच किसे वी समय देविच करता कि आते हैं These parents, these mothers, did nothing wrong. These parents did not fail their children. The system failed them both. Which is why, as so many survivors have requested, the apology we offer today embraces and includes their parents and their families as well. Mr Speaker, here is the apology. Today, on behalf of the people of Australia, our government and this parliament offers a full, unreserved and overdue apology to all thalidomide survivors, their families, loved ones and carers. This apology takes in one of the darkest chapters in Australia's medical history, when expectant mothers through no fault of their own were exposed to a drug with devastating effects that were realised far too late. To the survivors, we apologise for the pain thalidomide has inflicted on each and every one of you, each and every day. We are sorry. We are more sorry than we can say. We are sorry for the harm and the hurt and the hardship you have endured. We are sorry for all the cruelty you have had to bear. We are sorry for all the opportunities you have been denied. We are sorry for the battle you have had to fight over decades, for fair support and due recognition. And we are sorry that there are so many who deserve this apology, who have not lived to see this day. We offer our respect to their memories and we extend our deepest sympathies to their families and friends. To the mothers and fathers, today we apologize because you were failed too. UN AIDS, the economy report lets communities leads. दर सौंधी है कि दो हजार ती ता के एड्स नू जन तक सेहत खेतर देवी चो खातम का दिता चाहेगा पारजेहा करना फ्रंट लाइन वरकर ते कम्यूनिटी सरकार आते दानिया दी सहायता तो बिना संभव नहीं होगा डिप्टी एग्जेक्यूटिव डारेक्टर दा कहना ह कि एस दे विच्व कोई शक नहीं कि कम्यूनिटी लिडर्शिप मजबूत अते सेहतमन समाझ जाहं दा निर्मान कर दिया है आते इसे लिए ऽीज़ वेड दिहाडे सिर्फ कम्यूनिटी लिडरशिप दा संमान करंदा पल नहीं थी यह पल है कि MP nossa ली सरकार नू जो पाई चारहां दी अगवाई कारते ने. The World AIDS, this World AIDS Day, actually comes at a momentous time. We know that there is a path to end AIDS. We are celebrating the fact that there's tremendous progress that we've seen in the global HIV response. AIDS deaths, for example, have decreased by nearly 70 percent since they peaked in the early 2000s. There are fewer new infections now than ever before. This is great progress that countries around the world have made. But it's important to note that the job is not yet done. Every single minute, a life is lost to AIDS. Every week, 4,000 adolescent girls and young women are newly infected by HIV. And still, 9.2 million people around the world that are living with HIV do not have access to life-saving treatment. So this is not a fate. We can change it and we know how to do that. The path to end AIDS has been trailblazed by communities. Countries succeed when communities on the front lines of the AIDS response leads the way. And so that's why, this year, the theme for World AIDS Day is Let Communities Lead. The evidence is laid out in the World AIDS Day report that we've just released today in advance of World AIDS Day. It's the communities that know best. They know how to design, how to implement, how to monitor HIV programs and strategies to reach the people most in need. This is the end of the day. चाहेगी इस जंग बंदी देविच कतर ने एहम पूमिका निबाई है एक अमरीकी अधिकारी ने भी पुछ्टी कीती है कि बर्नस कतर देविच है अमरीकी विदेश मंतरी एंटनी ब्लिंकन दे इस हफते खेतर दा दोरा करन दी संभावना है इसराइल ने किया है कि हमास नू दे रहाई नू मन दे होई जंग बंदी खत्म हों तो बाद हमले शुरू करनली केहा गया है जिस दे बदले वड़ियां मंगा हो सकतिया ने हमास मूदे साथ अक्तूबर नू दखनी इसराइल ते हमले तो बाद 240 लोका नू कैद करके रख्या गया सी जिना दे विच्छों 160 अठजेवी बंदी ने बाकिया नू जंग बंदी दुरान रहा कर दिता गया है इसराइली फॉज ने कहा है कि हमास वलनों रहा कीते गए कैदियन दे विच्छ नो औरतां आते 17 साला लड़का शामिल है अते उननों हस्पिताल लचाया गया है इसराइली चल रही केराबंदी दिविचकार विशव सेहत संगठन ने एक चतावनी जारी कीती है के गाजा दिविच बंबारी तवाद लोकां दी जाननों बिमारियां तो खत्राए जदों तो इसराइल ने 7 अक्तूबर तो हमले शुरू कीते ने गाजा दिविच बालन युक्त रास्चेतियां सहूलता ते निशाना बनाए गए हमले आकारण गाजा दिविच नाजुक बुन्यादी तांचे नूँ वड़े पद्र ते नुकसान पहुंचे है जिनेवा दिविच एक ब्रीफिंग दुरान बोल दियां डबलू एचो दे बुलारे मार्गरेट ह हैरिस ने किहा कि आखिरकार बंबतम आक्या नालों बिमारी नाल मर्दे हुए ज्यादा लोकानों वेख्या जाएगा जेकर आसी ऐस सेहत पर नाली नू दुबारा जीवन दे विच लिए ओंदे योग नहीं हुए जीवे की रिपोर्टां दास रहिया ने हैरिस ने जोड़ आवालब वर ल किवे रिर्यार ने जेई लो और बिए याज आग जीवे जाएगा जिए ने जीवेख लिए भीफ गन देवेख एब लेत जब लूगकी लगना थे बेख्या विएर्गाराई थ्या एालों दूमी जीवे बीज़ाए परोब देट विचीवे रह जीवे पार्थी क्रिकेट टीम नो विश्व कप देविच माद देन तो बाद ऑस्ट्रेलिया टीम ने मोड़ा अपने वतन वापसी कीती है स्मॉक्य ऑस्ट्रेलिया दे विश्व कप चेतू कप्तान ने किया कि हर कोई जित दे जशन देनाल गूज रहा है सिड्नी क्रिकेट में दान ते छेमें क्रिकेट विश्व कप दा परदर्शन कर दे हुए उस्ट्रेलिया एक अपतान पेट कमिंस ने कहा कि उना दी टीम देवा लो में जबान पारत नो हरां तो एक हफते बाद हो आजे वी उच्छ पदर देने आजे वी उच्छा पर करा रह चाहिए तो थे लाग पांग एक लाखो परसंस का दे साम ने आउस्ट्रेलिया अपता तीम आपश दे विच पिडियां अल capitalizeिधा अ爬 ग ARM, अख्या ह वाय dat वी अ करती मփच्य कसी अनुञा इसाराना इसी ृतिफ्वाटलाई इस अर सुटिधा अर्श समार बार करेंजीया यह No, уж支持 व करेंगर Most Fin सुट अनुट ते इसे कि अटियो अटेब आन इसे ही राद करेंश रहां All done! All done! Everyones buzzing about it, so it's been no shortage of positive reception since we've been back. It's been a great week. And yeah, although we're a long way away, you feel it through, you know, your phone the last couple weeks as it was building up towards the end, there was a swell of support from back home. So yeah, I don't think maybe the scenes you would have seen प्रतिनी दी रूचरा कम बोज ने फालस्तिनी लोकान आल लेक जुटता दें तर राश्ट्री दिहाडे मौके बोल देयां फालस्तिनी लोकान लई पारदेलं में समय तो समर्थन अते दो राजी हल लेई यतना दी पुष्टी किती है रूचरा कम बोज ने अग्गे जोर देके कहा है कि अतवाद देलेई कोई वी जायज नहीं हो सकता ते खास तोरते पारत दी अतवाद दे विरुद्ध जीरो टॉलरेंस नीती है बाकी बचे कैदियां दी तुरंत रहाई दी म अंग भी रूचरा कम बोज वर लो किती गई We are gathered today Mr. President at a time when the security situation in the Middle East is deteriorating due to the ongoing Israel-Hamas conflict with the large-scale loss of civilian lives, especially women and children and an alarming humanitarian crisis. This is clearly unacceptable and we have indeed strongly condemned the death of civilians. In addressing this humanitarian crisis, Mr. President, it is necessary for all parties to display the utmost responsibility. In this, we welcome all efforts by the international community that would lead to a de-escalation and delivery of humanitarian assistance to the people of Palestine. The humanitarian pauses is a welcome step to ensure timely and continuous delivery of humanitarian aid. We, on our part, have sent 70 tons of humanitarian goods, including 16.5 tons of medicines and medical supplies. We are aware, Mr. President, that the immediate trigger were the terror attacks in Israel on 7 October, which were shocking and deserve our unequivocal condemnation. There can be no justification for terrorism and hostage-taking. Our thoughts are with those who have been taken as hostages. While we welcome the news of the release of the hostages, we also call for the immediate and unconditional release of the remaining hostages. India has a zero-tolerance approach to terrorism. We also believe that there is a universal obligation to observe international humanitarian law. I will add, Mr. President, that since the start of the conflict, my Prime Minister and External Affairs Minister have been in close contact with leaders of the region and beyond, where they have emphasized a consistent message that it is important to prevent escalation, ensure continued delivery of humanitarian aid, and work towards an early restoration of peace and stability. Along with restraint, they have... The first question has been given, Mr. President, that the Israeli government has been here to this and has been asked for the दिना दी योजना वेच कई कारवाईयां वेच पिछली उदारवादी सरकार दियां पहल कदमियां नू रद करना शामिल है जो छे साला तो सत्ता वच सी नमे यतना देविच नवे ओन योगुर जाओ पादन नू दुगना करन दी योजना शामिल है लक्सन ने क्या है कि पाते नौ जमाना ली उमर पार दीपाबंदी दियां लोडावी शामिल ने लक्सन दी सरकार ने क्या है कि तमबाकू पाबंदीया नू खतम करन दिनाल हो टेक्स डॉलर लेंदे जान के हालां कि ये लक्सन ने कहा है कि ये पैसे सेहत दा वपार करन दा मामला नहीं है आलोजका दा कहना है कि ये योजना जन तक सेहत दिले एक चटका है ते तमबाकू दियोग दी एकवड़ी जित है कैनिडा दे उंटारियो दी अदालत ने मसाज पालर कतल मामले च दोशी नूमर कैदी सजा सुनाई है जो जे विच पैरोल दी कोई भी संभावना नहीं होवेगी हाला कि ये व्यक्ती उस वेले 17 साल दा सी जदो उसने फरवरी दोजार वी दे विच बेरैमी दिनाल मसाज पालर दी करमचारी दा कतल कीता एस सजा दे बदले उसनू 10 साल लगातार सलाखां दे पिछे बतीत करने पैण गे माहरां दा कैना है कि अजहे कतलां दे पिछे हिंसक खुंदी जा रही परवेती दा कारण इंटरनेट टे सोशल मीडिया दी वदेरे वर्तों है एस फ्रैक्ष पुर्ष उस पूर्ष त्रफ टी जावे फिजह लगाई आप पर कर दोये भी दिए वीज सक्षर, वीज वाघवेशने का यवेशने थे से नचिए फो वीजएने क को एवेशने दिर वीजएने, वीजशने यवेशने एख नवेशने लिन छ रवेशने यग 15 15 यह कुट भी इन चाट रूम यह एंड आप बिन इंफ्लॉएंस बाइस समाजिक देख पाल देखे तरह वेच पाड़ी नू पूरा करन लई यूके देवेच बिलाए गए वे देशी काम में अदा बड़े पदर ते सोशन किता जा रहा है कियानों प्रती कंटा पांच पॉ दिती जा रही है गार्डियन दी रिपोर्ट दी मताबिक साल 2003 तक लागपा गठातर जार लोका नू यूके विचों अते समाजिक देख पाल देवेच काम करन ली वीजा मिलया इन विचों ज्यादा तर नाइजीरिया पारत अते जिंबावे तो आए ने उना तो हजारा थुन गैर यू देशातों ने जदो की सत प्रतीशत यू तो ने अकबार ने एक ट्रेड यूनियन यूनिसन दा हवाला दिन्देव इदर से आए कि जदो एक प्रवासी के एर वरकर नौकरी ली जान दी कोशिश का रहा सी ता एक रुजगार दाता ने सिखलाई खर्चिया चार हजार पॉंड दी मंग कीती आते एक होड़नू सभ्याचार्क शमूलिय देलाई 395 पॉंड समेत हो और प्रशासनिक फीसा देन लेगे हा बोट्स वाना दे एक वरकर जो दी यूनिसन द्वारा मदद किती गई सी और आख्या है कि उसने स्वेरे 6 वजे तो रादे 10 डिपोर्ट किते जानदार है नियमा दे मताबिक जेकर किसे करमचारी नू नौकरी तो कड़ा जानदा है ता उसनों मालक काम दे नहीं रगदा ता उसनों साथ दिना दे अंदर एक नवा स्पॉंसर करें वाला मालक लबना पएगा नहीं ता देश निकालने दा सामना करना पेंदा है यह नियमा मालक करमचारियां ते वादू शक्ति प्रदान कर दे बोस बाना तो एक केर वरकर एनी नू सिर्फ छे कंटे आ लई पुगतान किता गया सी जदो की उसने पंदरा कंटे काम किता जिस वेच मुलाकातन दी उडीक करना गाका दिविचकार गड़ी चलो गया बुलेटन दे खीर बेच एक बार फिर तो नजिर मार देया हैडलाइन्स ते उत्रा खंडी सिल्के आरा सुरांग दे विचो एक ताली मजदूर सुरख्यत कड़े गए बाहर स्तारा दिना बाद बाहर आये सुरांग अंदर फसे मजदूर आस्ट्रेलिया दे प्रदान मंत्री एंथनी अल्बानिस ने संसद्दे विच मंगी माफी गरब अवस्था दुरान खराब दवाई दिते जान दे मामले विच पीड ताली अल्बानिस में किताब पश्चा ताब इस्राइल हमास यूद नू लेके विश्व सेहत संगठन दी चतावनी गाजा विच बंबारी तो वाद लोकां दी जान नू गंबीर बिमारियां तो खत्रा सो वाल नीज वे जो फिल हाल नहीं मैंनो देव इजासत तन वाद